देना है, लेटर लिखना है कॉलेज को या फिर स्कूल को, एंड आपका काम हो जाएगा। पिछले साल भी बच्चों का ये तरीका बताया मैंने एंड प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था। इस साल भी ये तरीका बता रहा हूँ, आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों मैं हूं लक्ष्मण कुमार वर्मा और स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल Verma Academy में। बच्चों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ज़रूरी भी है आपके लिए। बच्चे अगर आपने एग्जाम दे दिया है on demand का, NIOS का, जुलाई में, अगस्त में, ठीक है ना, सितंबर के शुरुआत में देने वाले हो, तो आप वेट कर रहे हो भाई कि रिजल्ट कब आएगा, भाई कब आएगा रिजल्ट, कितना टाइम वेट करें रिजल्ट के लिए, एंड अगर रिजल्ट नहीं आया तो कॉलेज में एडमिशन कैसे होगा। बच्चे अगर आप वीडियो में आ गए हो ना, तो अगर पाँच सात मिनट की वीडियो है, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो 1.5x पे देख लो या 1.7x पे देख लो, लेकिन वीडियो पूरा देखो, स्किप नहीं करना। स्किप करने से टाइम वेस्ट भी, आपका आपका टाइम वेस्ट तो होता ही है, आपको समझ में भी नहीं आएगा, तो खाली आप बढ़ा सकते हैं। तो भाई अपडेट क्या है, कॉलेज में बच्चे आप एडमिशन ले सकते हो, कंफर्म हो, मैं बताऊंगा इस वीडियो में, ठीक है, लेकिन कैसे कैसे लेना है मैं बताता हूँ इस वीडियो में, ठीक है। बाकी बच्चे बताता हूँ, अभी आपको on demand admission लेना है या फिर अप्रैल के लिए एडमिशन लेना है, तो नंबर बच्चे यहाँ पे शो कर रहा है अप्रैल सेशन 2025 और on demand के लिए अभी भी ले सकते हो। मतलब अगर एक दो दिन के अंदर आप एग्जाम देना चाहते हो 11 तारीख से पहले पहले, तो आप एडमिशन ले सकते हो, नंबर आपको यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है बच्चे। बाकी इस वीडियो में बताऊंगा इस 25 क्वेश्चन के बारे में जिनका एग्जाम अभी होने वाला है। सबसे पहले बात करता हूँ बच्चे एडमिशन के रिजल्ट के बारे में, ठीक है। अब देखो भाई एग्जाम तो हो गया, एग्जाम हो चुका है, भाई रिजल्ट कैसे आएगा और रिजल्ट कब आएगा। देखो बच्चे सितंबर, आप गूगल करोगे या फिर NIOS की साइट पर जाके चेक करोगे, वहां पे लिखा है सितंबर में रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और जनरली सितंबर के फर्स्ट वीक में आने आने वाला था, ठीक है ना, फर्स्ट वीक में। लेकिन बच्चों के साथ प्रॉब्लम क्या है कि बच्चे अगर रिजल्ट नहीं आएगा टाइम पे तो कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा। अब दसवीं क्लास का बच्चा भाई, इसने NIOS के on demand क्यों दिया? NIOS से on demand दिया कि ग्यारहवीं क्लास में फिर से सीबीएसई में वो एडमिशन ले सके, ठीक है। एंड वो 25 तारीख से पहले से पेपर स्टार्ट होने वाले, और ग्यारहवीं क्लास के बच्चे 25 तारीख से एग्जाम शुरू है, ट्वेंटी फिफ्थ से सितंबर से, ठीक है ना। डेट शीट भी आ गई है कई स्कूलों के अंदर, और डेट शीट भी आ चुकी है, है ना। तो अब भाई डेट शीट आ गई है ग्यारहवीं क्लास की और आपका अब तक ग्यारहवीं में एडमिशन नहीं हुआ है, तो इसका मतलब तो ईयर वेस्ट ईयर वेस्ट होगा। लेकिन नहीं बच्चे, देखो आप दसवीं क्लास के बच्चे हो, 10th क्लास के बच्चे हो और आपका रिजल्ट अगर आ जाता है तो बच्चे आपका एडमिशन तो हो ही जाएगा, क्योंकि सेम स्कूल में एडमिशन होना आसान है एंड क्योंकि स्कूल आपको जानती है, ठीक है। अब रिजल्ट कब आएगा, तो बच्चे रिजल्ट में बात करता हूँ। इस बार एग्ज़ाम हुआ है बहुत पहले, पंद्रह जुलाई को एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया था, ठीक है ना। लेकिन सिक्सटी डेज मैक्सिमम बच्चों के सिक्सटी डेज प्लस हो चुका है, सिक्सटी डेज प्लस हो चुका है, किसी किसी के फोर्टी फाइव डेज हुआ है, ठीक है। ये तब तक तो रिजल्ट आ जाना चाहिए, रिजल्ट भाई आ जाना चाहिए, लेकिन आया क्यों नहीं? तो मुझे रिजल्ट मैं बताता हूँ, सितंबर के फर्स्ट वीक यानी कि जो चल रहा है ये अभी देखो पाँच से छः तारीख हो चुका है, ठीक है। लेकिन बच्चे अगर रिजल्ट इस वीक में नहीं आया तो कंफर्म डेट बताता हूँ आपको मैं, कंफर्म डेट, ठीक है ना, कंफर्म, ठीक है, confirm date for result, for result बच्चे ये आएगा last week of September, last week of September. अब मैं बोल रहा हूँ बच्चे ये क्या है, क्या मेरे पास अंदर की न्यूज़ है? नहीं बच्चे ऐसा नहीं है यार, मैं समझाता हूँ। पिछली बार रिजल्ट आया था ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को। क्यों भाई? पिछली बार 2023 की बात कर रहा हूँ मैं, 2023 में एग्ज़ाम हुए थे, एग्ज़ाम बच्चे आपके हुए थे एग्ज़ाम पंद्रह दिन लेट, मतलब फिफ्टीन से फिफ्टीन डेज लेट हुए थे एग्ज़ाम, तो इसलिए लेट आया था। लेकिन इस बार क्या हुआ है 2024 के अंदर भाई एग्ज़ाम जो हुआ है बहुत पहले हुआ है। अब एग्ज़ाम पहले हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है रिजल्ट भी पहले आएगा, ठीक है। और लेट क्यों हुआ? तो बच्चे लेट होने का कारण है क्योंकि एग्ज़ाम अब तक चल रहे हैं, एग्ज़ाम 12 सितंबर को लास्ट डेट है, ठीक है ना। एडमिशन लेना है ले सकते हो, नंबर आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे ये बारह सितंबर तक आप एडमिशन ले सकते हैं, on demand का सब्जेक्ट का एग्जाम दे सकते हैं। तो भाई अब बारह सितंबर का जब एग्जाम होगा तो रिजल्ट तो इसके बाद ही आएगा ना। तो बारह सितंबर जैसे कि एग्जाम खत्म हुआ तो बच्चे इसके जस्ट वीक जो आएगा इसमें रिजल्ट नहीं आएगा, मैं कंफर्म कह रहा हूँ। इसका जो रिजल्ट आएगा लास्ट वीक ऑफ सितंबर। अब लास्ट वीक ऑफ सितंबर में डेट बताओ सर, तो बच्चे डेट क्या है मैं बताता हूँ। देखो डेट क्या रहने वाली है, डेट डेट रहने वाली है, नोट कर लो आप, ठीक है ना। अब देखो बच्चे एग्जैक्ट डेट तो NIOS बताएगी, क्योंकि NIOS डिसाइड करते हैं, उनका इंटरनल मैटर है कि भाई आ, किस डेट पे देना है। बट हम अब प्रेडिक्शन के साथ करके अज्यूम अजम्पशन के साथ, ठीक है, मैं बता सकता हूँ आपको 10 तारीख से लेकर ठीक सॉरी 10 तारीख तो नहीं, 20 तारीख से लेकर बच्चे 30 तारीख तक इस डेट के बीच में आपका रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। इस डेट में आपका रिजल्ट आ सकता है, ये पूरी कहानी है। आपका एग्जाम का रिजल्ट आएगा एंड बच्चे आपका एडमिशन कंफर्म होगा इलेवेंथ क्लास के अंदर एंड कॉलेज में। भाई कैसे होगा इस वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ, ठीक है ना। मैंने कहा थोड़ी लंबी वीडियो होगी लेकिन बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। देखो इसके बारे में बात करने वाला हूँ मैं, ठीक है, कि आप कॉलेज में एडमिशन कंफर्म होगा हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ, और कैसे होगा इस वीडियो में बताऊंगा। रिजल्ट के बारे में बताया, रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। अब बताता हूँ कि आपका एडमिशन कैसे होगा विदाउट रिजल्ट। मतलब रिजल्ट भाई रिजल्ट आते आते बहुत लेट हो जाएगा, कॉलेज का एडमिशन क्लोज हो जाएगा, ठीक है ना। स्कूल में इलेवंथ क्लास में एडमिशन क्लोज हो जाएगा। मैं प्रोसेस समझाता हूँ आपको करना क्या है। आपको एक लेटर लिखना है बच्चे, एक लेटर लिखना है इसमें, ठीक है, लेटर लिखना है आपको, ठीक है। लेटर में क्या लिखोगे आप, सर मेरा नाम एक्स वाई जेड है या फिर लड़का हो तो ठीक, कोई भी लड़की हो, ठीक है। तो सर मेरा नाम सुमन है, मैं आपके स्कूल में का छात्रा हूँ या छात्री छात्रा हूँ एंड सर मैं 10th क्लास का बच्चा था या हूँ जिसका, ठीक है, मेरा कंपार्टमेंट आया था, मैंने NIOS से एग्ज़ाम दिया है सर और मेरा रिजल्ट आने वाला है 15 दिन के अंदर, ठीक है, ये डेट है 30 तारीख बोल देना आप। एंड सर प्लीज़ मेरा आप एडमिशन ले लो, रजिस्ट्रेशन फीस ले लो, आप चाहो तो एडमिशन फीस भी ले सकते हो, ठीक है ना, उनको एडमिशन फीस भी दे दो। क्योंकि बच्चे स्कूल के अंदर मान लो बच्चे आपका हो, आप फेल हो जाते हो, मान लो, मान के चलते हैं कि आपका एडमिशन नहीं होता है, तो वो एडमिशन फीस वापस हो जाता है, मतलब। और अगर आप एडमिशन फीस दे देते हो तो बच्चे स्कूल और कॉलेज को आपकी फीस से मतलब होता है, आपके एडमिशन से ज़्यादा आपकी फीस से मतलब होता है, क्योंकि उनके बारे में देखो एवरीथिंग इज ए बिजनेस, समझ रहे हो ना, तो उनको आपकी आपकी फीस से मतलब होता है। अगर आप फीस दे देते हो तो भाई लगता है हाँ भाई बच्चा जेन्युइन है, बच्चा तो एडमिशन लेगा लेगा। अब आपने फीस दे दी, ठीक है, तो शायद आप कॉलेज नहीं जा पाओगे, लेकिन उनके पास आपके पास अश्योरिटी रहेगी कि मेरा एडमिशन हो गया है, जैसे ही रिजल्ट आएगा रिपोर्ट कार्ड दिखा देना आप, ठीक है। तो ये पूरी कहानी हो सकती है। तो मतलब आप लेटर में लिख के दोगे सर सर मेरा एडमिशन ले लो, ठीक है, रिजल्ट आने वाला है, मैं दे दूंगा, ये दे दूंगी, ठीक है ना, 15 से 20 दिन का टाइम मांग लो, इतने में रिजल्ट आ भी जाएगा। 15 से 20 दिन का टाइम मांग लो, इतने में रिजल्ट आ भी जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखो बच्चे 11वीं क्लास में भी एडमिशन हो जाएगा, ठीक है ना, और कॉलेज में भी हो जाएगा। ये तरीका बेस्ट है। एंड ये तरीका क्या है, इस तरीके को बोलते हैं रिक्वेस्ट करना, इस तरीके को बोलते हैं रिक्वेस्ट करना, और कॉलेज कंफर्म मानेगी। पिछले साल भी बच्चों का ये तरीका बताया मैंने एंड प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था, इस साल भी ये तरीका बता रहा हूँ, आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा, ठीक है। अब बच्चे बात कर लेता हूँ 25 क्वेश्चन के बारे में। 25 क्वेश्चन बच्चे जिसका एग्जाम अभी होने वाला है 1 2 3 तारीख को, या फिर छः सात सात छः तारीख को, 7 तारीख को, 11 तारीख को, 10 तारीख को। तो बच्चे इस pdf में वो क्वेश्चन होते हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। हर डेट वाइज ये चेंज होता है, चाहे मैथ का हो, फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री का हो, मैथमेटिक्स का हो, बायोलॉजी का हो, चाहे बच्चा 10th का हो, चाहे 12th का हो, सब्जेक्ट के अंदर 25 क्वेश्चन होते हैं एंड ये वो क्वेश्चन होते हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। इसके ऊपर कई सारी वीडियो बना चुका हूँ मैं एंड ये सिर्फ इन्फॉर्मेटिव बता रहा हूँ कि बच्चा जो 3-4 दिन बाद पेपर देने वाला है, अगर ये क्वेश्चन पेपर ले लेता है तो आपको पास होना कंफर्म है। इवन आपके मोर देन 75% भी आ सकता है, इससे मोर देन 75% भी आ सकता है, ठीक है ना। तो ये कहानी है। आई होप बच्चे आपको मैं पूरा वीडियो समझा पाया हूँ, बता पाया हूँ और आपको समझ में भी आया होगा, ठीक है बच्चे, कि भाई NIOS admission अभी भी ओपन है, इस नंबर पर कॉल करके एडमिशन ले सकते हो। रिजल्ट कब आएगा? लास्ट वीक ऑफ सितंबर, ठीक है। एडमिशन कैसे होगा कॉलेज में, ठीक है बच्चे, इस तरीके से गारंटी आपका एडमिशन हो जाएगा। वो लेटर वाला कहानी जो मैं बताया है, अगर बच्चे आप नहीं देखे हो, आपने स्किप कर दिया है तो बता देता हूँ, वीडियो में एक लेटर वाला सेक्शन है, ठीक है, लेटर देना है, लेटर लिखना है कॉलेज को या फिर स्कूल को एंड आपका काम हो जाएगा।
ठीक है। एंड बच्चे on demand admission है तो ले सकते हो। रिजल्ट आपका लास्ट वीक ऑफ सितंबर में आएगा। बाकी बच्चे वीडियो में इतना था। वीडियो आपको कुछ भी अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद बच्चे।